नमस्कर साथियो आज का टोपिक थोड़ा हटके है और अगर पाकिस्तानी लोग मेरा वीडियो देखते हैं तो उनके लिए भी खास मेसेज रहेगा पाकिस्तान में अगर आपके साथ वाले ने उनको ये वीडियो जरूर शेयर कर दीजिए हो सकता है आपको क्यों आता है कि अ पाकिस्तान के हलाद खराब हो रहे है आपका मतलब एक घर में दस मेंबर एक मेंबर खराब है तो पूरे परिवार को बजनाम करता है आप सबको पताएं यहां पर वाकिया हुआ तीन पाकिस्तानी लोगों ने मिलकर एक इंडियन घर के अंदर रूट मार्ग चोरी की जिया आसाती और उसको मार्पट पीट दिया मास्क पहने होई थी हम पूरी डिटेल से बात करेंगे पूरी गटना के बारे में वीडियो सा लगए तो लाइक शेयर करें चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ओन कर लें फेस्बुक पेच वाले इसको फोलो करके रखें ताकि हर रोज आपको गल्प कंट्रीज की दुबई के बारे में वी के बारे में से इंफर्मेशन मिलती रहे तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं तीन पाकिस्तानी एक इंडियन बूर्ध दुबई आपको सबको पता वह दूर बूर्ध ठीक है वहाँ पे लगबग लेबर लोग रह दूसरे ने उसके मुँपे टेम चिपका थी प्लास्टिक डाल दिया और उसके उपर रोड से कुछ भी भारी वार किया जिसे हो गायल हो गया फिर उसके लेप तो पगएर सामान पगएर लेके फूर हो गया लेकिन फिर भी इंडियन था भाई हार नहीं मानने वाला था उस पुलिष में कंप्लेन कर दी अभी कोर्ड में मामला सुनवाई है अब देखते हैं उसको लेकिन बात क्या है बात यह भाई पा किस्तानी हर इस में पाकिस्तानी नाम क्यों आता है सोचने की बात है यूए में आप ट्राइब करना पाकिस्तानी लोग कितने रहते हैं मुझे पता है आप लोग वीडियो देखते हैं अच्छी बात है मैं किसी बुराई नहीं करता लेकिन आंगडों के अधार पे बास सचा ही अक्षे कर रखा है सौधी ने आपको इस्टोप कर रखा है दुबई ने भी इस्टोप कर दिया मेरे भाई आपके विजिट विज़ा इस्टोप कर दिये कहीं ने कहीं आप लोगों के उपर रोजगार के उपर आपकी पेत के उपर लात लगने वाली है यह बात यहां दिमाग में बिठा लेना दिल में भी बिठा लेना क्योंकि कहीं न कहीं जो भी क्राइम होता है पाकिस्तानी लोगों का नाम आता है अधर इस्टेट में और एक बात हमें सा ध्यान रखना वार्शिक रिपोर्ट पांस साल से एक रिपोर्ट बनती है कि कौन से देश के ज्यादा लोग पड़े हैं जी हां तो यह सर्वे के आदार में पता लगता है कि उस आदमी उस कंट्रीज के लोग सही नहीं है इसलिए वह उन्हों लोगों को फिर फिज़ा देना पिर उनके उपर कंडिशन लागो कर देना ठीक है इस तरह से पिर होने लग जाता है तो इसमें जो इंसान इमानदार हैं जो अच्छा काम करना चाहते हैं अच्छे पड़ेली के लोग हैं जो अच्छी सोच के साथ रखते हैं वो भी उसके साथ में उनके चक्रों में फिज़ाते हैं यह सचाई है हर जगह कहीं ने कहीं पाकिस्तान के लोगों का नाम आता है अगर आप पाकिस्तान लोग अभी तक जेल में हैं जो पूरे वर्ड में बता रहा हूं है पूरे वर्ड में 7300 आदमी जेल में और आपके 6000 लोग तो सिर्फ यूई में बैठे हैं बाकी देशों को क्या होगा आप सोचके देख लीजिए थोड़ा सा ठीक है क्राइम हो जाता है अक्षिडेंट हो जा पाकिस्तान का वीजा का नाम आता तो मना कर देते हैं पाकिस्तान में बीजा मतलब जो वीजा 400-300 दराम में आ रहा है उसको भी वह 500 दराम में इंटेस्ट नहीं होते देने में क्योंकि उनको पता हुआ कि यह और इसके बजाएगा उसका फाइन पिर किसको चुकाना पड़ पाकिस्तान की हालात खराब हैं आपको मजदूरी से हाथ होना पड़ सकता है आप समझ सकते हैं इस बात को तो आपके भी जो दोस्त हैं आपके पाकिस्तानी लोगों उनको समझाओ कि गलत मत करो इमान दर्य से पैसा कमाओ अब आपको लगता है कि जिन तीन लोगों ने इंडियन आदमी के घर पे उसे मार्पिट करके चोरी करके भागे हैं कितनी दूर भागेंगे उनको नहीं पता बेकूफ इंसानों को बूर्द बही कोई जंगल में तो है नहीं वो शिती में कैमरे लगें चारु तरफ वो ती तो अराम से पता लग जाएगा तो क्या होता है इन चीजों से थोड़ा सा सोच ले समझ ले फाइदे में रहोगे में नेक्स्ट वीडियो में चीजान करें इक साथ जेहीं जेवागा